लेटिस अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें कोरोना से बचाओ के लिए आर्शेनिक अल्बम 30 की बढ़ी डिमांड होमियोपैथिक दुकानों पर उमड रही भीड दुनिया भर में हाहाकार मचा रहे कोरोना का इलाज भले ही उपलब्ध नहीं है लेकिन भारत में इससे बचाओ का बड़ा जरिया मिल गया है लोग इस संक्रामक बिमारी से बचाओ के लिए आर्शेनिक अल्बम 30 होमियोपैथिक अउसधी को महत्तपूर्ण मान रहे हैं नविमबई के एक होमियो मेडिकल स्टोर पर दिख रही या भीड इसी आर्शेनिक अउसधी के लिए लगी है लोगों का कहना है कि आयोस मंत्राले ने आर्शेनिकम 30 के उपयोग का सुझाओ दिया है इससे शरीर की रोग प्रतिरोजक्ष रक्ति बढ़ती है जो करोना से बचाती है आईए सुनाते हैं कि लोग इस आउसधी को लेकर इतने उत्साहित क्यों है होमोपैटिक दिमयार्शन अर्शेनिकम 30 और कैमपर वान ये दवा लिये हैं मैंने करोना से बचने के लिए काफी काम सफलता पूर्वक्त काम आ रही है दवाई सोशल मेडिया पर आयूश मंत्राले का स्पेशली जो बनके आया मेसेज वही देखके तो मन बनाया है वेरिफाय ऐसा किया कि पुलिस और पुलिस डिपार्टमेंट वेगरा में भी यही गोली बाटी जा रही है उससे वेरिफाय करके मैंने ये लिए है विश्वास तो है पकार शायद काम आये पर क्योंकि अगर इम्म्यूनिटी बूस्ट होगी तो अपने आपके काम आईगी बताते चलें के महराष्ट में कोवीड संक्रमितों की संख्या 80,000 तक पहुँच गई है वही नम्यूंबई और पन्वेल में 3000 से अधिक लोग कोरोना से संक्रमित पाए गए हैं लोग बढ़ते संक्रमर से भैभीत हैं और इसी लिए बचाओ की हर कोशिस में जुटे हैं तम बांटी गई जो इसका सबूत देती है फिलहाल एलोपैथी के दौर में होमियोपैथिक दवाओं की भारी डिमांड और विक्री से और सधी विक्रेता भी उत्साहित हैं अर्षानिक अलबं की भारी डिमांड पर प्लाजमा एक्सपर्ट डाक्टर प्रदीप महाजन काते हैं कि भले ही आर्षानिक से फादा ना हो लेकिन इससे मानसिक तोर पर लोग मजबूत हो रहे हैं और यही बचाओ का सबसे बहतर जरिया है Bureau Report TV on India